हमें explain करने वाले हैं एक Hollywood comedy movie को जिसका नाम है The Hot Check और बात करें इसकी IMDb rating के बारे में जो है 5.5 out of 10 star movie के start होते ही हमें दिखाया जाता है एक महल में जश्न का महल है महल में हमें एक राजकुमारी दिखाई जाती है जो अपनी arrange marriage शादी से बचने के लिए जादूई earrings का इस्तमाल करती है वो एक earrings खुद पहनती है और दूसरी earrings अपनी गुलाम को पहनाती है फिर उनके शरीर की जादूई रूप से अदला बदली हो जाती है लेकिन उनका दिमाग अपनी जगा पर रहता है अगले सीन में हम एक सिटी में जेसिका नाम की लड़की को देखते हैं जो बहुती सुंदर होती है जेसिका की close friend अप्रेल कीसिया और लुलू है अप्रेल जेसिका की best friend है ये चारो friend share leader होती है इसके बाद हम देखते हैं जेसिका एक मोटी लड़की हेल्डन बर्ग का मजाग उडाती है जेसिका का एक बॉइफ्रेंड है जिसका नाम बिली है वो उसे अपने साथ इंटिमेट होने के लिए कहता है और उसे कहता है जब वो उसे किस करती है तब उसका सब खड़ा होने लगता है लेकिन जेसिका उसे कहती है वो अपने घपा घप को special moment बनाना चाहती है और वो इसमें जल्दबाजी नहीं करना चाहती इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं वो अपनी friend के साथ मिलकर एक shopping mall में जाती है और बहाँ वो अपनी computer बियांका के bag में एक चुपके से एक bra डाल देती है और security बियांका को पकड़ लेती है इसके बाद वो एक अफ्रीकी थीमबाले store में जाती है जहाँ पर उसे एक खुपसूरत hearing पसंद आती है लेकिन store honor उससे कहती है ये hearing बेचने के लिए नहीं है फिर जेसिका उन्हें चुरा लेती है फिर अगले दिन हम देखते है कलॉय नाम का एक बंदा gas station को लूट लेता है वो ऐसे ही एक छोटा criminal होता है उस gas station के honor के पास ज़्यादा पैसे नहीं होते इसलिए वो वहाँ से सामान चुराने लगता है जब जेसिका और उसके friend बहाँ पर आते हैं फिर जाते टाइम जेसिका से गलती से एक earring बहीं पर गिर जाती है फिर वो बंदा उस earring को उठा लेता है फिर वो बंदा घर पहुँच कर उस earring को पहन लेता है इसके बाद अगले सीन में हम देखते है जब जेसिका अपने visitor से उठती है तब वो पूरी तरह से कलॉय की बोडी में बदल चुकी है उसके बूप्स और प्राइबेट पार्ट्स बदल चुके हैं उसे लगता है ये बस एक ड्रीम है और दूसरी तरफ कलॉय जब सोकर उठता है तब उसकी भी बल्ली वहां से गायब थी और उस जगह पर एक लकीर बन गई थी इसके बाद जेसिका अपनी बेस्ट फ्रेंड को कॉल करती है और उसे बुलाती है वो उसे यकीन दिलाने की कोशिश करती है कि उसकी फ्रेंड जेसिका बोल रही है अप्रेल जब उसके पास जाती है तब उसे यकीन नहीं होता फिर जेसिका उसे याद दिलाती है कि उन दोनों की friendship कैसे हुई थी फिर फाइनली अप्रेल को यकीन हो जाता है कि वो ही जेसिका है फिर जब वो लोग अपने रूम में आते हैं तब अप्रेल की हवस जागने लगती है वो जेसिका से उसकी बल्ली देखने के लिए कहती है फिर जेसिका अपना अंडर्वियर निकाल कर उसे अपनी बल्ली दिखा देती है फिर वो इस सब के बारे में अपने सारे फ्रेंड्स को बता देती है फिर उसके फ्रेंड्स मिलकर उसके सरीर की अदला बदली के बारे में पता लगाते है क्योंकि जेसिका को एक competition में participate करना था इसलिए उसे अपनी body जल्दी से जल्दी चाहिए थी फिर उन्हें लगता है ये काम उन लोगों का हो सकता है जिसके साथ जेसिका ने गलत behavior किया है जैसे इडन, हिल्दनवर्क और वियांका फिर हिल्दनवर्क और इडन से जेसिका माफी मांगती है और वो उसकी help करनी के लिए ready हो जाते है फिर जेसिका को एक club में जाना पड़ता है और जब वो toilet में जाती है तब उसे समझ नहीं आता वो इस बल्ली के साथ toilet कैसे करे फिर यहां का bartender जो की एक gay है उसे लगता है जेसिका भी gay है क्योंकि वो लड़कियों की तरह हरकते कर रही होती है इसके बाद हम देखते है अप्रेल जेसिका को उसी के घर में दो नौकरियों के साथ काम पर रखती है अपने घर पर वो माली का काम करती है उसके parents अपनी married life में चल रही problems के बारे में उसे बताते है और वो उनकी sex life को maintain करने में उनकी help करती है इसके बाद हम देखते हैं जब अप्रेल का boyfriend अप्रेल के पास आता है तब उसने अपने गले में एक सकाफ डाला होता है जब वो उसे इसका reason पूछती है तब वो कहता है यहाँ पर काफी ठंड है जब वो उसके गले से सकाफ को हटाती है तब वो देखती है उसके गले पर love white के निशान है जो उसकी वज़े से नहीं आये थे जिसका मतलब होता है वो उस पर cheat कर रहा था और किसी दूसरी लड़की के साथ मज़े करके आया था फिर जेसिका अपने स्कूल में जॉब के लिए अपलाई करती है और उसे जॉब मिल जाती है इसके बाद हम देखते हैं जेसिका बिली के पास आती है बिली फ्रेश हो रहा होता है और वो उससे कहती हमें बात करनी चाहिए बिली को समझ नहीं आता कि वो इस आदमी से क्यों बात करे इसके बाद हम देखते हैं इडन को इंटरनेट पर एरिंग की एक फोटो मिलती है फिर जब वो सारे फ्रेंट्स अफ्रीकी स्टोर में जाते हैं तब स्टोर की ओनर उन्हें बताती है कि ये एरिंग कैसे काम करती है और कैसे एक प्रिंसेज ने अपनी बॉड़ी गुलाम के साथ बदल लीती और वो उन लड़कियों से कहती है उन्हें जल्दी ही फुल मून से पहले दूसरी एरिंग ढूमनी होगी वरना जेसिका को हमेशा के लिए इसी बॉड़ी में रहना पड़ेगा इसके बाद हम जेसिका को लड़कों के लॉकर रूम की क्लीनिंग करते हुए देखते हैं वो इसी बहाने अपने बॉड़ी फ्रेंड बिली की जासूसी कर रही थी तब बहां उसे पता चलता है कि उसका बॉड़ी फ्रेंड उससे कितना प्यार करता है और बहीं पर उसे पता चलता है अप्रेल के बॉड़ी फ्रेंड जैक की एक और गल्फरेंड मौनिक है अप्रेल को जब ये सारी बात पता चलती है तब उसे जेसिका से प्यार हो जाता है वो उसे साथ में प्रॉम पर चलने के लिए कहती है फिर जेसिका चेर लीडर के competition में एक statue की head पहन कर आती है और अपने boyfriend विली को इशारे करती है विली को फिर लगता ये शायद उसकी girlfriend जेसिका है इसके बाद जब उसका सर निकल कर गिर जाता है और उसके अंदर एक आदमी को देखकर विली की उल्टी हो जाती है फिर जेसिका इस competition को जीत जाती है क्योंकि school का staff इस competition में participate कर सकते है फिर बिली अपसेट होकर बियांका के साथ निकल जाता है इसके दूसरी तरफ हम देखते है कलोई जेसिका की body का use पैसे कमाने के लिए कर रहा है फिर बिली को रास्ते में जेसिका देखती है जो actual में कलोई ह होता है वो उसके पास जाता है और उसे कहता है वो उसके लिए कुछ भी कर सकता है फिर कलोई उससे पैसे और उसकी कार की चाबी मांगता है बिली भी उससे पैसे और अपनी कार की चाबी दे देता है उसे लगता है यह जेसिका है फिर कलोई उसकी कार लेकर भाग जाता है उस काईट के मताबिक कलॉई पूल डानसर के रूप में काम करता है। फिर वो जाकर जेसिका उको बताती है कि उसकी बाड़ी मिल गई है। जेसिका के पैरेंट्स पी उनकी बातों को सुन लेते हैं। फिर लड़कियां उस बार में आकर जेसिका की बोडी यानि कलॉय को ढूढने लगते हैं, कलॉय बहाँ पर पोल डान्स कर रहा हुता है और वो अपनी बोडी को देखकर भागने लगता है, लेकिन सारी लड़कियां उसे पकड़ लेती हैं, कलॉय उनसे कहता है आज रात और बहाँ पर जैक भी आ जाता है और वो क्लॉई को उसके लिए डांस करने के लिए कहता है इसके बाद हम देखते हैं बहाँ पर विली को देखकर जेसिका के प्रैंट्स हैरान हो जाते हैं बहाँ पर विली ऐसा शो करता है कि वो प्रॉंप समझकर इस कलब में आ गया था फिर जेसिका क्लॉई की एरिंग्स चुरा लेती है और फिर उसे दूसरी एरिंग्स के साथ पहन लेती है फिर उनकी बॉड़ी एक दूसरे के पास बापस आ जाती है फिर पोल पर एक आदमी को डांस करता देख सेक्यूरिटी कलॉई से कहता है मंडे नाइट इस गे नाइट इसके बाद पुलिस कलॉई को अरेस्ट कर लेती है और जेसिका विली के पास आ जाती है विली को अभी भी यही लगता है कि उसने उसकी कार चुराई है और वो एक स्ट्रिप डांसर का जॉब करती है विली कहता है वो इस सदमे से निकलने की कोशिश करेगा जेसिका फिर उसका हाथ अपने दिल पर रखती है और उससे कहती है तुम एक ही टाइम में मेरी धड़कन को स्लो और फास्ट करते हो फिर जेसिका विली को किस करती है और दूसरी तरफ अपरेल कलोई को देखकर स्माइल दे रही है और इन दोनों को देखने से हमें पता चलता है ये दोनों एक दूसरी को पसंद करने लगे हैं फिर कलोई पुलिस कार से उतर कर भागने लगता है और एक कार से लिफ्ट मांगता है वो कार पार्टेंडर की होती है जो उसे गे समझता था और वो उसे गिटनैप कर लेता है इसी के साथ मोवी एंड हो जाती है I hope आपको explanation अच्छा लगा होगा अगर आपको explanation अच्छा लगा है मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में